अपनी चाल और आपके आचारी बताते हैं आपकी राशियों का हाल मित्रो सादर जैसी कृष्ण हमारे यूट्यूब चेनल में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है मैं हूँ आपके साथ आचारी धर मिंद्र शास्त्री आज हम आपको बताने जा रहे हैं डेनिक राशिफल यह राशिफल है 24 मार्च दोहजार चोवीस रईवार का दिन है फालगुन महा के शुकलपक्ष की चतुरदश्ची तथा पूर्णिमा तिती रहेगी होली का दहन इस दिन संपन्न होगा होली की पूर्णिमा व्रत की पूर्णिमा इसे दिन रहेगी जो भक्त जन माताएं बहने पूर्णिमा का व्रत करते हैं उनको इसे दिन पूर्णिमा का व्रत रखना होगा पुर्वा फालगुनी नामक नक्षत्र होगा तथा सिंग रासी में चंद्रमा बिराजित रहेंगे दिशासूल के अगर हम बात करें तो पश्चिम दिसा में होगे इसलिए पश्चिम दिसा की यात्रा करना नुकसान दायक सिद्ध होगा अगर किसी कारणवस पश्चिम दिसा की यात्रा करना बहुत जड़ा वश्यक हो तो पान खाकर के यात्रा का आरंब कर सकते हैं राहुकाल जो खिशाम को साड़े चार बजे से लेके छे बजे तक रहेगा इस दोरान किसी भी प्रकार का शुब एवं मांगलिक कारिक्रम आपको संपन नहीं करना चाहिए हालाकि राहुकाल का निर्णे आप अपने ख्रेतर के पंचांग अथ्वा के लेंडर के नुसार कर सकते हैं क्योंकि राहुकाल कई चेत्रों में माना जाता है और कई चेत्रों में नहीं भी माना जाता है देनिक ग्रह गोचर के दिए हम बात करें तो ग्रहो के राजा सूरी देव जोकी मीन राशी में वहीं चंद्रमा सिंग राशी में, मंगल गरह कुंब राशी में, बुद्ध गरह मीन राशी में, देव गुरु ब्रहस पती जो की मेस राशी में, शुक्र गरह कुंब राशी में, शनिदेव कुंब राशी में, राहु गरह मीन राशी में तथा केतु गरह कन्या राशी में बिराजित रहेंगे इस देनिक ग्रह गोचर के नुसार मेश मिदुन सिंग तुला इवं धनू ये पांच राशियां सबसे दिख भागिशाली रहने वाली है कारिक्षित्र में इनको उन्नति और प्रकति के उत्ता मौसर प्राप्त हो सकते हैं धनलाप के सांसांत नया काम 23 मिनिट पर होगा तथा सूर्यास्त शाम को 6 बच करके 29 मिनिट पर होगा सांत ही इस दिन पूर्णिमा ति थी है रविवार का दिन है होली की पूर्णिमा है तो यदि शुब मौर्त में कोई भी शुब काम करना चाहते हैं तो सुबह 7.30 से लेकर के 9 बज़े तक 4 का रहेगा उसके बाद सुबह 10 से दोपार 12 बज़े तक अमरत का चोगड़े रहेगा तथा दोपार 15 बज़े से लेके 3 बज़े तक शुब का चोगड़े रहेगा इस दोरान यदि आप कोई भी शुब काम करेंगे मांगलिक कारेंगे नया काम करेंगे तो आपको अधिक से अ अधिक लोगों को शेयर भी कर दीजिएगा धंडे नोकरी और परिवार के लिहाज से दिन थोड़ा ठीक रहेगा काम में मन लगेगा उत्साहवी आपका बढ़ेगा उपाई के रूप में भोजन के बाद सुफ या फिर इलाईची खाना आपके लिए शुफलदाई साबित होगा अब हम बात करते हैं व्रशब रासी की परिवार का कोई भी यदि तनाव चल रहा है तो वो समाप्त हो जाएगा दिन की शुरुबात अच्छे कारियों से होगी अचानक सब कुछ अच्छा हो जाएगा जीवन साथी के साथ आपकी खूब निभेगी और पारिवारी जीवन सुखद रहेगा तन मन और माहोल में कुछ दिनों से चली आरे सुस्ती भी समाप्त होगी ओफिस करिक्षेटर में कोई स्थिती आपकी रुटीन लाइब को बदल सकती है सामाजिक तोर पर आप काफी सक्री रहेंगे लोगों से मुलाकात और प्रसनता होगी आपकी मदद या प्रेड़ना से कुछ लोगों को सफलता मिलेगी जो काम आपको दिया गया है आप उस पर बारी की से ध्यान देंगे आर्थिक मामलों के लिए दिन अच्छा है अधूरे काम समय पर निपट जाएंगे जीवन के प्रती नजरिया आपका बदला हो रहेगा कोई प्रेम प्रसंग या नया काम आपका शुरू हो सकता है उपाई के रूप में किसी भी मंदिर में यदि आप आटे का दान करेंगे तो आपका दिन शुपलदाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक जो की तीन होगा अब हम बात करते हैं मितुन राशी की कन्फ्यूजन और गलत फेमी की स्तिती से आप बाहर निकल सकते हैं कुछ नया करने का उसर मिलेगा सफल होने के कई तरीके आपके दिमाग में आजा सकते हैं आपके चिंतन की दिशा सकारत्मक रहेगी आज आप पुरी तरह व्याभारिक और संतुलित रहने की कोशिश करेंगे इसका असर आपके नजदी की लोगों पर पड़ेगा व्यावसाय के मामलों में सफलता मिलेगी कोई पुराना करजा यदी चल रहा है तो वो समाप्त हो जाएगा आज आप संतुष्टी महसूस करेंगे डामपत्त जीवन आपका सुखद रहेगा आपका व्याभार पार्टनर को परिशान या दुखी कर सकता है व्यापारिक जवाबदारी और प्रतिस परदा में जल्द बाजी से नुकसान हो सकता है उपाई के रूप में यदि आप कोई भी लाल रंग का फल देवी जी के मंदिर में चड़ाएंगे तो आप का देंड शुफलदाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक जोकी नौ होगा अब हम बात करते हैं करकराशी की आप अपने मन की बाते किसी को पता नहीं चलने देंगे राज की बात उजागर नहीं करेंगे पैसों से जुड़ी खुश खबरी आपको मिल सकती है या किसी मामले में कोई अच्छी खबर आपको मिल सकती है ध्यारे रखे अपनी बात और बाचीत के तरीकों पर नियंत्रन रखे इससे आपको ही फाइदा होगा जो भी बोले सोच समझ करके बोले अपनी इच्छा से आप किसी की मड़त कर सकते हैं आपकी योजनाएं पूरी होगी और उससे आपको फाइदा भी होगा आज आप किसी बात पर नर्वस हो सकते हैं आपके मन में खुद को लेकर के फालतु का डर या संसय उत्पन हो सकता है चुट-पुट समस्याईं जरूर है लेकिन आप उसका समाधान भी निकाल लेंगे उपाई के रूप में यदि आप मा दुरगा के मंदिर में कोई भी पुश्प चड़ाएंगे लाल फूल या पीला फूल चड़ाएंगे तो आपका डिन शुपलदाई साबित होगा और आपका भागिशालियन की जो की एक होगा अब हम बात करते हैं सिंगरासी की जो भी काम सामने आए उसे निप्ताते चले आए दूसरों से बैधड़क मदद मांग ले आप अपनी ख्रमता दिखाने का मोका न चुके अपनी रचनात्मक्त योगिताओं के कारण आप सभी से अलग रहेंगे कोई दोस्त आपको परेशानी के वक्त मदद कर सकता है परिवार प्रेमी और संतान को लेकर आप कुछ ज़्यादा ही भावख हो सकते हैं प्रेमी या जीवन साती को समय देंगे धर इसे खुद पर कंट्रोल करेंगे सफलता आपको मिलेगी अचानक कोई रुकावट या परेशानी आ सकती है और मानसिक तनाव का सामना भी आपको करना पड़ेगा कुछ कारियों में आपको परिवर्तन करना पड़ेगा और उपाई के रूप में एक धूब बत्ती यदि अपने घर के मंदिर में जलाएंगे तो आपका दिन शुफलदाई साबित होगा आपका भाग गिशालियंक जो किद्धो होगा अब हम बात करते हैं कन्याराशी की दूसरों के साथ तालमेल बना कर आप चलेंगे जिससे नोकरी में आपको फायदा होगा आप थोड़ा स्वतंत्र और खुद को तैनाव मुक्त महसूस करेंगे आफिस का कोई विवाद निप्टाने की कोशिश आप कर सकते हैं करिक्षित्र पर आपको परिवर्तन करने का आउसर प्राप्त होगा नकरत्मिक स्थिति को सुधारने के लिए अच्छा समय है आपका ध्यान घर परिवार पर बना रहेगा परिवार के कुछ मामले सुल जाना आपके लिए बहुत जरूरी हो जाएगा कोई भी फैसला करने के पहले परिवार के सदस्यों के साथ सलह मश्वरा अवस्चे करे आपके विचारों में मजबुती आएगी अपने मन की हर बात कहने के प्रती आप उच्छुक रहेंगे आज आपको धीमी और साब बात करना अच्छा रहेगा उपाई के रूप में हनुमान जी के मंदिर में लाल फूल चड़ाना आपके लिए शुफलदाई साबित होगा आपका भागिशालियंक जो की आठ होगा अब हम बात करते हैं तुला राशी की आज आप किसी अच्छी खबर की जर्वत महसूस करेंगे इस सिलसले में एक आपको जो है संदेश प्राप्त भी होगा और आपका सम्मान बढ़ेगा और कोई ऐसी जुम्मेदारी आपको दी जा सकती है जिसे सिर्फ आप ही कर सकते हैं किसी विवाद को सुलजाने में आपकी दक्षर्टा का प्रयोग किया जाएगा आपको कई लोगों और कई तरह के मामलों का सामना करना पड़ेगा खुद पर नियंतरन रखेंगे तो आगे आप पढ़ जाएगे पैसो का कोई मामला यदी चल रहा है तो वहाँ सुलज जाएगा जो आज आप बात करेंगे उसमें किसी भी प्रकार का कोई संकोच न करे अपनी सेहत पर ध्यान दे हर जरूरी बात अपने पार्टनर से आप शेयर करे टेंशन आपकी समापत हो जाएगी नए नए आइडियास आपको मिल सकते हैं किसी काम की जित करेंगे तो काम बिगर सकता है इच्छा न होते वे भी थोड़ा बहुत आपको खर्च करना पड़ेगा लोगों की सला या बातों के कारण आपका कन्फूजन बढ़ सकता है आफिस में आप अपने किसी बड़े आदमी से उलजने का पूरा मन भी बना सकते हैं और साथ के लोगों से बात करनी का तरीका आपको ठीक रखना चाहिए उपाई के रूप में भगवान विष्णुजी के मंदिर में यदि आप पीला फूल चड़ाएंगे तो आपका दिन शुफलदाई साबित होगा आपका भागिशालियन को जो की चार होगा अब हम बात करते हैं व्रश्चिक रासी की आपका स्वभाव हस्मुक रहेगा और आप कई समस्याओं को समाधान हसी मजाक में ही निप्टा लेगे पार्टनर को समय दे ओफिस में काम करते समय आपका ध्यान पार्टनर पर बना रहेगा पैसो की स्थिति पर आपको गंभीरता से विचार करना होगा आज आपने जो सोच रखा है वो हो जाएगा मानशिक शांती रहेगी महनत कम है परिनाम आपका दिल खुश कर देगा व्यापार अच्छा चलेगा जीवन सांती की सेहत पर आपको ध्यान देना चाहिए उपाई के रूप में यदि आप भोजन के बाद गुड़ खाएंगे तो आपका दिन शुफलदाई साबित होगा और आपका भाग गिशालियंग को जो किछे होगा अब हम बात करते हैं धनुराशी की दूर इस्थान से केरियर संबद्दित समाचार आपको मिलेगा जो आपको खुश कर देगा साथ काम करने वाले लोग आपके लिए लकी साबित होंगे कुछ ऐसे लोगों से आपकी बातचीत होगी जो आपके लिए महत्तुपूर्ण रहेंगे बातचीत करने का कोई नया तरीका आप निकाल लेंगे और आर्थिक लाप का रास्ता भी आपका बन जाएगा जो चल रहा है उसे चलने दे आपका कोई बड़ा फाइडा होने वाला है आपका ज्यान पैसों के हिसाब किताब पर बना रहेगा निवेस के आउसर मिलेंगे आपसी विचार विमर्स और सहयोग से आपको प्रसनेता प्राप्त होगी और उपाई के रूप में यदि आप कच्चा दूर शंकर भगवान के मंदिर में चड़ाएगे तो आपका दिन शुफलदाई साबित होगा और आपका भागिशालियंक जो की साथ होगा अब हम बात करते हैं मकर राशी की जो लोग आपका विरोध करनी की कोशिश करेंगे वो आपके सामने थोड़े कमजोर हो जाएंगे इससे आपको अपनी बात पर टिके रहने का आउसर मिल पाएगा अब बहुत से काम निप्टाना चाहेंगे मानसिक सुस्ती भी आपकी समाप्त होगी आपको कोई ऐसा काम या नोक्री मिल सकती है जो मानसिक तोर पर आपको व्यस्त रखेगी दिन आपके लिए अच्छा है परिवार या प्रेमी जनों के साथ कोई अन्बन हो सकती है और उसका समाधान भी आपको प्राप्त हो जाएगा और उससे अच्छा मोका मिलेगा पैसों के मामलों में आपको कोई कारगर सलहा भी मिल सकती है और कोई दस्तावेज यदि आपके उल्जेवे तो वो भी सुलच जाएंगे सोच समझ कर किये गए कामों से आपको भरपूर फाइदा होगा उपाई के रूप में गाय को यदि आप रूटी खिलाएंगे तो आप का दिन शुपलदाई साबित होगा अब हम बात करते हैं कुम्पराशी की कोई राज की बात आपको पता चल सकती है और आपके मन में अचानक कोई ऐसे विचार उत्पन होंगे जो आपको फाइदा देंगे अपने मन की बात पर भरोसा रखे सकारत्मक सोच रखे अज पूरी व्यभारिक्ता और समझदारी से अपना काम करे अपनी वाणी और हाव भाव पर नियंतरन रखे उधार और संतुलित रहे तनाओ के मोकों को हासी मजाक में टाल दे समय दो-चार दिन में ठीक हो जाएगा उधार पैसा आप चुका सकते हैं और बड़े तथा खास लोगों से आपकी मुलाकात होगी उपाई के रूप में एक नारियल यदि आप भगवान हनुवान जी के मंदिर में चड़ाएंगे तो आपका देन शुफलदाई साबित होगा आपका भागिशालियंक जो की पांच होगा अब हम बात करते हैं मीन राशी की कोई खास बात आपको पता चल जाएगी व्यावसा या नोकरी के कुछ कामों में आप भागिशाली साबित होगे कुछ दोस्तों और परिच्चेतों से आप चर्चा करेंगे आगे चल करके आपको ही फाइडा होगा कुछ महत्वपूर्ण लोगों से आपकी महत्वपूर्ण चर्चा होगी मुलाकात होगी उनसे आपको फाइडा होगा कोई काम आपने पिछले दिनों सुरू किया है उसके भी अच्छे परिनाम आपको देखने को मिलेंगे उपाई के रूप में तामबे के लोटे से भगवान शंकर जी को जल चड़ाना आपके लिए शुप फल दाई साबित होगा और आपका भाग गिशाली अंक जोकी नो होगा तो मित्रो या बारा राशी का देनिक राशी फल और उनको करने वाले उपाई ताथ भाग गिशाली अंका हमने आपको बताए हैं हमारे इस ग्यानवर्धक वीडियो को अधिक से अधिक लोगों को शेयर करिएगा लाइक करिएगा, कमेंट करिएगा और अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी और इसी समय सब्सक्राइब अवश्य कर लीजिए आपको और आपके पूरे परिवार को सादर जैसी कृष्ण सादर धन्यवाद